Hello student, welcome to my YouTube channel learn and teach. Student, आज के वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे Manufacturing Technology का Chapter 3 का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, जो यहाँ पे Diploma Mechanical Engineering 4th Semester का है। ठीक है, ये जो Subject है Manufacturing Technology, इसका 8 गो चैप्टर है और आठों चैप्टर का मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया है। ठीक है, अलग-अलग पार्ट के थ्रू यहाँ बनाया गया है वीडियो और सभी के चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को बताया गया है। ठीक है, इस वाले वीडियो में हमने Chapter 3 का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को बताया है और साथ में इसका आंसर को भी एक्सप्लेन किया गया है और साथ में एमसीक्यू क्वेश्चन भी है। ठीक है, आप एमसीक्यू क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर सकते हैं, उसके रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन इसके आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, अगर आपको Manufacturing Technology का पीडीएफ के फॉर्म में नोट चाहिए तो मैंने टेलीग्राम के चैनल बना कर रखे हैं। Teligram Channel में जाके आप ज्वाइंट हो सकते हैं और वहां पे पीडीएफ के फॉर्म को आप ले सकते हैं। ठीक है, सिंपली यहाँ पे Teligram Channel के लिंक पे क्लिक करना है, आपके सामने ऑप्शन आएंगे ब्राउजर का और telegram app का। आपको टेलीग्राम के ऐप को ओपन करना है और जैसे ही आप ओपन करते हैं तो टेलीग्राम का चैनल यहाँ पे ओपन हो जाए और आप वहाँ पे ज्वाइंट हो सकते हैं। और ज्वाइंट होने के बाद आप यहाँ पे पीडीएफ के फॉर्म को नोट को गेट कर सकते हैं यहाँ पे '4th Semester का। ठीक है, '4th Semester से लेकर 6th Semester तक यहाँ पे नोट्स को इसमें अवेलेबल को करवाया गया है। ठीक है, तो मुझे आशा है कि आपको बढ़िया तरीके से ये वीडियो समझ में आई होगी। चैनल को हो सके तो कर लीजिए सब्सक्राइब। और चलिए हम डिस्कशन करते हैं Chapter 3 का यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। सबसे पहले आपके सामने यहाँ पे देख सकते हैं Chapter 3 का आपके सामने आएंगे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन। तो सारे को आपको क्या काम करना है, इसको प्रैक्टिस कर लेना है। ठीक है, जैसे ही आप थोड़ा सा आगे आते हैं तो सबसे पहले पहला नंबर जो क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी भी कीमत पे जो वीवीआई मैंने लिखा है वो क्वेश्चन को करना करना है। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 भी है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और क्वेश्चन नंबर 3 तो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तीनों में से कोई एक क्वेश्चन तो 100% पूछती ही पूछती है, ज़्यादातर यहाँ क्वेश्चन नंबर 3 पूछती है। ठीक है, तो इस पर आपको थोड़ा ध्यान देना है, कम से कम 3 से 4 डिफरेंट इसमें लिखने के लिए आते हैं, तब जाकर आपको 4 नंबर मिलेंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4 की अगर बात करते हैं तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये चैप्टर के बेस के आधार पर ये क्वेश्चन को पूछा गया है। साथ में इसका एप्लीकेशन को जरूर आप याद कर लीजिएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 5 पे अगर बात करते हैं तो ये उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन थोड़ी थोड़ी आपको समझना जरूरी है। ठीक है, इसी के बेसिक आधार पर आपके सामने एमसीक्यू क्वेश्चन को भी पूछा जा सकता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 6 की अगर बात करते हैं तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, दोनों को यहाँ पर डिफरेंट को समझ लीजिएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 7 उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन समय है तो आप कर सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 8 की बात करते हैं तो उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 8 के नीचे वाले देख सकते हैं हाइड्रोलिक प्रेसेस में आपको इस पर थोड़ा ध्यान दे देना है। ठीक है, थोड़ी सी आपको समझने की जरूरत है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 9 की अगर बात करते हैं तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पर मैंने वीवीआई नहीं लगाया, लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये यहाँ पे चैप्टर के बेसिक आधार पर आपको डिफेक्ट पूछ रही थी, इसको आपको जरूर ध्यान दे देना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 10 की अगर बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर 10 में से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट तीनों क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा बी और सी ज़्यादा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जब भी इसके बारे में आप लिखिए तो साथ में इसका डायग्राम को जरूर ड्रॉ करके दिखाइएगा। ठीक है, तो मुझे आशा है कि आपको इस चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बढ़िया तरीके से समझ में आ चुका होगा। ठीक है, वीडियो देखने के thank you. वो चैनल में नए आए हुए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा, ठीक है। और अपने दोस्तों के ग्रुप में जरूर वीडियो को शेयर कीजिएगा, ठीक है। हो सके आपको का पीडीएफ का फॉर्म नोट चाहिए तो Teligram Channel में जाके आप ज्वाइन हो सकते हैं और पीडीएफ का फॉर्म ले सकते हैं, ठीक है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।